फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सैमसंग के डबल डोर फ्रिज में choke पीसीबी के द्वारा कनेक्शन डायग्राम के ऊपर बात करने वाले हैं। वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आपको सब कुछ समझ में आने वाला है। जैसा कि आपको हमने एक डबल डोर के फ्रिज का कनेक्शन बनाया भी था, जिसमें हमने ये डीफ्रॉस्ट टाइमर का इस्तेमाल किया था। और डीफ्रॉस्ट टाइमर्स के द्वारा यदि कोई भी कनेक्शन करना हो तो जो मैंने कनेक्शन बताया था आपको वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो कनेक्शन देख लीजिएगा। उस तरीके से आप आसानी से कर सकते हैं। लेकिन किसी डबल डोर के फ्रिज में यदि ऐसा choke पीस भी लगा हुआ है तो चलिए हम इसको बात करते हैं कि ये कैसे काम करता है, इसका कनेक्शन कैसे करते हैं। कनेक्शन तो आसान होता है क्योंकि ये पीसीबी है तो कनेक्टर है, जहाँ जहाँ कनेक्ट करना होता है वहीं पर हम लोग जोड़ देते हैं। लेकिन काम कैसे करता है ये सारी चीज़ें समझना हमको ज़रूरी है, क्योंकि काम करने का तरीका जब तक नहीं समझ में आएगा तब तक हमको ये नहीं समझ में आता है कि इसमें खराबी क्या आई है और उसका उपचार कैसे किया जाए, मतलब उसको ठीक कैसे किया जाए। तो चलिए हम इसमें कुछ ऐसे पार्ट्स लगे हुए हैं जिनके बारे में एक एक करके थोड़ी थोड़ी जानकारी प्राप्त करेंगे और उसके बाद हम इसके कनेक्शन को आपस में जोड़ेंगे। वैसे तो कनेक्शन पूरी तरह से जुड़ा हुआ है, उनको सिर्फ हमको क्या करना है, समझना है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इसके अंदर है ये पीसीबी, और पीसीबी आप देख सकते हैं, इस पीसीबी के ऊपर हम एक वीडियो बनाने वाले हैं। वीडियो यदि आपको देखना है तो हमारे साथ इस चैनल के साथ लगातार बने रहिएगा। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बगल में बेल आइकन का प्रेस, बेल आइकन आता है, उसको प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिएगा, ताकि कभी भी कोई भी वीडियो मैं अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके मोबाइल तक पहुंच पाए। तो चलिए हम आगे बात कर लेते हैं कि ये choke पीसीबी किस तरीके से काम करता है। तो इसमें आप देखेंगे तो एक साइड में चार पॉइंट होता है और दूसरे साइड में एक कनेक्टर में चार पॉइंट और एक कनेक्टर में दो पॉइंट होता है। तारों की बात की जाए तो जिधर छोटे वाले कनेक्टर है, मतलब इस साइड में आप देख सकते हैं छोटे-छोटे कनेक्टर है, तो जिधर चार वाला जो है उसमें चार वायर है और जिसमें दो वाला है उसमें सिर्फ एक ही वायर है। टोटल यदि इधर साइड में देखा जाए तो चार तार है। तो कुल मिलाकर के हमारा जो पीसीबी है इस डबल डोर के फ्रिज के साथ कैसे कनेक्ट है, तो नौ तारों के द्वारा कनेक्ट किया गया है। और इन्हीं नौ वायरों के बारे में हमको सीखना है कि कब किस वायर में सप्लाई जाती है, कब किस में सप्लाई नहीं जाती है, जाती है तो क्यों जाती है, ये सारी बातें हम इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। हो सकता है कि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाए, लेकिन यदि आप शुरू से लेकर के लास्ट तक देखते हैं तो आपको वीडियो पूरा समझ में आने वाला है। चलिए हम इसमें बात करते हैं। यहाँ पर दो रिले है, इम्पोर्टेंट यही दो रिले है और इसी दोनों रिले के द्वारा हमारा पूरा फ्रिज का फंक्शन कार्य करता है।
इसमें एक रिले पर हमने आर एल वन लिखा है और एक पर आर एल टू लिखा हुआ है। आर एल टू जो है आर एल वन से थोड़ा छोटा रिले है। यदि हम पीसीबी को दिखाएं आपको तो इसमें एक ये कलर है, ब्लू कलर आप देख सकते हैं, स्काई ब्लू है और एक ब्लैक है। तो ये स्काई ब्लू वाला जो रिले है वह कंप्रेसर के लिए बनाया गया है और जो ब्लैक कलर का रिले है वह हीटर के लिए बनाया गया है। अब इस डबल डोर फ्रिज में दो ऑप्शन होते हैं, उन्हीं दोनों को क्या करना होता है, इस पीसीबी को सेलेक्ट करके चलाना होता है। ये दोनों ऑप्शन कौन-कौन से हैं, एक तो हमारा कंप्रेसर होता है और दूसरा इसका ऑप्शन होता है हीटर। तो हमारा जो फ्रिज बनाया गया है, मेन उद्देश्य है कंप्रेसर को चलाना। हीटर भी चलता है, लेकिन कब चलना चाहिए, जब बर्फ़ जम जाएगा तब चलता है। तो ये बात आपको याद होना चाहिए कि ये डबल डोर के फ्रिज में ये जो दो रिले लगे हुए हैं, तो ये जो बड़ा रिले है मतलब आर एल वन जो है कंप्रेसर को चलाता है और छोटा रिले जो है हीटर को चलाता है। एक और कंडीशन इस पीसीबी के साथ अप्लाई होता है कि जब रिले वन ऑन रहेगा तो रिले टू ऑफ रहेगा और जब रिले टू ऑन रहेगा तो रिले वन ऑफ रहेगा। मतलब इन दोनों में से एक बार में केवल एक ही ऑन हो सकता है, दोनों एक साथ ऑन नहीं होते हैं। ये बात आप हमेशा जो है कि ध्यान में रखिएगा। उसके बाद इधर से कुछ और पार्ट्स, यहाँ से कुछ वा, वायर गए हुए हैं अंदर के तरफ। यहाँ पर हमारा मेन कंप्रेसर है। कंप्रेसर पर हमने सिर्फ ये दो लाइनें लगाया हुआ है। अभी दो लाइनों का क्या मतलब है, इन दोनों लाइनों का मतलब तार जो जोड़े हैं इसमें होता है सी एस आर तीन पॉइंट होता है। हमने दो पॉइंट क्यों बनाया है, क्योंकि यदि आप जानते होंगे ये बहुत छोटा सा टॉपिक है, इसमें यदि आप रिले, ओ एल पी और कैपेसिटर तीन चीज़ें लगा देते हैं तो आपको ये न्यूट्रल और लाइन जो है कि सप्लाई मिल जाएगा। और इस पर हमने बहुत ज़्यादा उस चीज़ को नहीं बनाया है, आप उस चीज़ को समझ सकते हैं। मैंने पिछले वाले वीडियो जो डबल डोर के कनेक्शन पर बनाया था, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उस पर ये चीज़ें आपको समझ में आ जाएगी। उसके बाद यहाँ पर देखा जाए तो ये जो चार पिन है, चार जो कनेक्टर को तार को जोड़ने के लिए पिन बनाया गया है, इसमें जो दो पिन है, नीचे वाला हमने लिखा है लाइन और उसके जस्ट ऊपर वाला न्यूट्रल लिखा है। यदि साफ साफ वहाँ डायग्राम में कैमरे में नहीं समझ में आ रहा होगा तो आप इसमें जो मैं बता रहा हूँ वो बात को ध्यान दीजिएगा। ये सेकंड नंबर पर लिखा गया है न्यूट्रल और नीचे वाले पर लिखा गया है लाइन, और तीर दोनों का अंदर के साइड में है, मतलब इधर से मेन सप्लाई इसके अंदर जा रही है।
अब इस तार को इधर देखा जाए तो यहाँ पर जैक कनेक्टर है, मतलब एक कनेक्टर है जो कि मेन लीड को इससे कनेक्ट करता है। तो यहाँ पर न्यूट्रल वाला वायर ब्लैक कलर से आ रहा है, बाहर से आप देख सकते हैं, और एक रेड कलर का है वायर जो कि बाहर से ही आ रहा है, लेकिन ऊपर जैसे ही गए हैं तो कलर चेंज हो गया है, एक रेड है एक ग्रे हो गया है। तो ग्रे वाले पर न्यूट्रल है और रेड वाले पर फेज है, और यही फेज न्यूट्रल सीधे आ गया है पीसीबी के अंदर। अब पीसीबी के अंदर जब ये फेज न्यूट्रल आया है तो फेज और भी जगह इस पीसीबी के अंदर जाता है, लेकिन उस चीज़ को हम नहीं बता रहे हैं। इसके बारे में जब वीडियो बनाएंगे तो आपको भरपूर जो है कि समझ में आने वाला है। तो जो ये लाइन गया यहाँ तक रुक गया है, न्यूट्रल आप देखेंगे तो यही पॉइंट से रिले वन के पोल पर भी चला गया, रिले टू के भी पोल पर चला गया, मतलब इसमें दो पॉइंट बने रहते हैं। और ये पोल का मतलब यह है कि इसके अलावा एक और पॉइंट है, जब भी यह रिले ऑन होता है तो इसका मतलब ये वाला पॉइंट ऊपर वाले से सट जाता है, मतलब एक प्रकार का स्विचिंग का कार्य करता है। सेम उसी तरह से आर एल टू में भी होता है, लेकिन यह कब ऑन होगा कब ऑफ होगा ये पूरा इधर का सर्किट डिसाइड करता है। ये सेंसर वगैरह जो लगे हुए हैं, रोटरी स्विच लगा हुआ है, मतलब इधर के जो वायर है वो जो है कि कहते हैं तब जा कर के रिले वन ऑन होगा चाहे रिले टू ऑन होगा। कब और कैसे बोलते हैं ये उस बात पर भी हम चर्चा करेंगे, लेकिन बस यहाँ पर आप थोड़ा सा क्लियर कर लीजिए कि रिले वन जो है ऑन होता है तो ये बीच वाला जो है इससे सट जाता है, मतलब ये पॉइंट जो है ऊपर वाले से सट जाता है, और रिले टू जब ऑन होता है तो ये पॉइंट ऊपर वाले से सट जाता है। इन दोनों पॉइंटों पर कौन सी सप्लाई आई है तो न्यूट्रल सप्लाई आई हुई है, और वही न्यूट्रल सप्लाई यहाँ से होते हुए यहाँ से बाहर के तरफ निकल भी रहा है। इस आर एल वन से जो निकल रहा है पॉइंट उसको ऊपर हमने जोड़ा है, और इससे आर एल टू से जो निकल रहा है वह इसमें बीच में जोड़ा है, मतलब उससे जस्ट नीचे जोड़ा है। आर एल वन से जो निकलेगा वह किसको चलाएगा तो कंप्रेसर को भी चलाएगा, और जब भी कंप्रेसर चलता है उसी समय हमारा फ्रीजर फैन भी चलना चाहिए, क्योंकि कंप्रेसर चलेगा तो एवापोरेटर ठंडा होगा, और एवापोरेटर ठंडा होगा तो उसके ठंडक को पूरे फ्रिज में पहुंचाने के लिए हमारा फ्रीजर फैन चालू होना चाहिए। तो इसी वजह से जब भी कंप्रेसर चलता है उसी समय हमारे फ्रीजर फैन को भी चलाया जाता है। तो जो भी यहाँ से वायर गया हुआ है न्यूट्रल आप सप्लाई देख सकते हैं, क्योंकि न्यूट्रल ही रिले में गया तो रिले से निकलेगा भी न्यूट्रल, क्योंकि ये स्विचिंग का कार्य कर रहा है, लेकिन जब रिले चाहेगा तभी वह निकल पाएगा न्यूट्रल। तो देख सकते हैं आप ऊपर वाले पॉइंट से ये यहाँ तक आया हुआ है, यहाँ से यह एक तार के द्वारा फ्रीजर फैन को चला गया, मतलब ये क्या जा रहा है, न्यूट्रल जा रहा है। यहाँ पर हमने यन लिखा है और ऊपर स्काई ब्लू तार से जा रहा है और कहाँ पर जा रहा है, फैन के पास पहुँच रहा है। और यही न्यूट्रल सप्लाई यहाँ से होते हुए स्काई ब्लू वायर से ही ये कहाँ पर पहुँच जाएगा, हमारे कंप्रेसर के पास पहुँच जाता है। और यहाँ पर न्यूट्रल लिखा हुआ है, मतलब न्यूट्रल सप्लाई हमारे कंप्रेसर को पहुँच गया। लेकिन कैसे पहुँचा है, तो इस रिले के द्वारा पहुँचा है। जब ये रिले ऑफ रहेगा तो हमारा कंप्रेसर भी नहीं चलेगा और ना ही हमारा फ्रीजर फैन चलेगा। तो ये क्लियर हो चुका होगा। और उसके बाद जो है कि ये कंप्रेसर को चलने के लिए दूसरी वाली सप्लाई भी चाहिए और पंखे को भी चलने के लिए दूसरी सप्लाई चाहिए, क्योंकि न्यूट्रल मिल जाने से कंप्रेसर नहीं चलेगा या पंखा नहीं चलेगा, फेज भी उसको मिलना चाहिए। तो देखते हैं कि इस कंप्रेसर को फेज कैसे मिल रहा है। तो फेज वाले के लिए हम इस रेड वायर को देखते हैं। रेड वायर को देखेंगे ऊपर के तरफ जा रहा है तो यहाँ से दो तार निकल गए, एगो तो इस पीसीबी के अंदर आ गया है और एगो जो फेज है वो यहाँ से होकर के कंप्रेसर को आप देख सकते हैं चला गया है। रेड कलर का वायर है और यही रेड कलर के वायर ये कंप्रेसर में चला गया और एक वायर सीधे सीधे ऊपर जा रहा है, लाइन ये सप्लाई है और यहाँ से होते हुए ये इधर इधर भी आ रहा है, इधर भी आ रहा है, लेकिन ये सीधे सीधे पंखे को भी जा रहा है। इनके बारे में भी अभी बात करेंगे, लेकिन अभी कंफर्म कर लीजिए कि हमारा जो ये कंप्रेसर है और फ्रीजर फैन है, इनको दोनों को जो है लाइन और न्यूट्रल सप्लाई मिल गया है। लाइन सप्लाई इन कंप्रेसर को और फैन को डायरेक्ट दे दिया गया है और जो न्यूट्रल सप्लाई है वह इस रिले के द्वारा निकाल करके इनको दिया गया है। तो मतलब ये कहने का है कि जब रिले ऑन होगा तभी ये अब भी काम करेगा और ये भी काम करेगा, आर एल वन ऑन होगा तब। आर एल टू के बारे में बात करते हैं कि यदि आर एल टू ऑन होता है तो कौन क्या चीज़ें चलाई जाएंगी और कैसे क्या चीज़ चलेगा। तो आर एल टू जैसे ही ऑन होगा तो न्यूट्रल सप्लाई यहाँ पर आया है, ऑन होने का मतलब ये वाला पॉइंट ऊपर वाले से सट जाएगा और सटेगा तो यहाँ से न्यूट्रल होकर के यहाँ पर आ जाता है और यहाँ से रिटर्न होकर के निकलता है और निकल करके ऑरेंज कलर का एक वायर गया हुआ है और यहाँ पर एक थर्मल फ्यूज है। ये क्या चीज़ होता है, थर्मल फ्यूज एक ऐसा फ्यूज है जो कि तापमान पर काम करता है। यदि इसमें तापमान लिखा हुआ है सतहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड, उसमें और अधिक वाले भी आते हैं, कम वाले भी आते हैं, मतलब 50 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान का भी आएगा, 100 डिग्री सेंटीग्रेड का भी आएगा, 60-65 का भी आएगा। तो उस तापमान का सिर्फ यही मतलब होता है कि यदि इस फ्यूज को इतने तापमान पर ला दिया जाए तो इसके अंदर से बह रही धारा जो है वह बंद हो जाएगी, मतलब जो लाइट जा रही होती है वह बंद कर देगा। तो थर्मल फ्यूज को लगाने, डिफ्रॉस्ट हीटर के साथ लगाने का एक ही उद्देश्य होता है कि कभी गलती से डिफ्रॉस्ट हीटर जो है कि लगातार चलने लग जाता है बंद ही नहीं हो रहा है, इधर से रिले टू जो है कि बंद नहीं कर पा रही है डिफ्रॉस्ट हीटर को, तो ऐसी अवस्था में जब ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो ऐसी अवस्था में हमारा थर्मल फ्यूज क्या होगा, टूट जाएगा। अंदर से जो धारा बह रही है वो धारा को रोक देगा और रोकने के बाद हमारे हीटर को बंद कर देता है। कब ऐसी स्थिति आती है? जब हमारा आर एल टू ऑन हो गया है, ऑफ नहीं हो रहा है, क्योंकि आर एल टू से ही डिफ्रॉस्ट हीटर के पास लाइट पहुंच रही है। तो यहाँ से तो न्यूट्रल पहुंच रहा है ना, अब इधर इसको जो हीटर को फेज भी पहुंचना चाहिए। तो फेज आप देख सकते हैं, यही मेन फेज सप्लाई इधर से इधर जा करके पंखे को भी गया है और वो हीटर को भी गया है। आप ध्यान दीजिएगा, इधर भी हमने थर्मल फ्यूज लगाया था और दूसरे साइड में भी थर्मल फ्यूज लगा हुआ है। तो इन दोनों का क्या मतलब है, एक के बदले दो दो क्यों लगाया गया है? तो डबल प्रोटेक्शन बोला जाता है। कहने का अर्थ यह है कि कभी मान लेते हैं कि ये थर्मल फ्यूज ये गड़बड़ हो गया है, सतहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पहुंच गया है और यह अपना कार्य नहीं कर पा रहा है, तो ऐसी अवस्था में दूसरा वाला काम कर जाए। अब आपके दिमाग में ये आएगा कि हो सकता है कि ये खराब हो गया है तो ये भी खराब हो जाए तो क्या होगा? तो ऐसा नहीं ना होगा, दोनों में से कोई ना कोई खराब होगा तो एक ही खराब होगा, यदि दोनों खराब हो गया तो वही होगा, हीटर लगातार चलता रहेगा, अंदर की जो चीज़ें हैं वो पिघल जाएंगी, आग भी लग सकता है। तो इसी वजह से उसके प्रोटेक्शन के लिए थर्मल फ्यूज डबल लगाया गया है, दोनों साइड से, एक न्यूट्रल से भी और एक फेज साइड से भी। तो उम्मीद है कि आपको ये दोनों रिले के द्वारा हमारा पंखा, कंप्रेसर और हीटर किस तरीके से कनेक्शन किए गए हैं वो आप समझ गए होंगे। बाकी यदि हम लैंप की बात करें, बल्ब की बात करें, तो बहुत सारे फ्रिजों में जो डबल डोर के फ्रिज होते हैं, ऊपर भी होता है बल्ब और नीचे वाले कंपार्टमेंट में भी होता है, मतलब दो दरवाज़ा होता है ना, तो ऊपर वाले में भी बल्ब रहेगा और नीचे वाले में भी बल्ब रहेगा। तो यहाँ पर हमने सिर्फ एक बल्ब बनाया है, यदि ऊपर वाले में भी होता नीचे वाले में भी सेम यही वायर जाते, ये इधर से न्यूट्रल जा रहा है, इधर से फेज जा रहा है, दो डबल डोर स्विच लगता और डबल जो है कि लैंप भी लगता। तो चलिए हम एक के बारे में बता दे रहे हैं, आगे आप समझदार हैं, समझ सकते हैं। तो न्यूट्रल सप्लाई आप देख सकते हैं कि इसको जो बल्ब को गया है वह डायरेक्ट जाएगा, इधर पीसीबी से नहीं कोई मतलब है, मतलब हमारा ये पीसीबी खराब भी हो जाता है तो हमारे लैंप के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। पीसीबी यदि खराब होता है तो फ्रीजर फैन नहीं चलेगा, या फिर डिफ्रॉस्ट हीटर नहीं चलेगा, या फिर कंप्रेसर नहीं चल सकता है, लेकिन हमारे बल्ब के ऊपर एक परसेंट का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। तो इधर न्यूट्रल सप्लाई हमारे लैंप को सीधे सीधे मिल गया और इधर से जो फेज गया था वहीं से एक वायर हमने जोड़ करके डी एस मतलब डोर स्विच लगा करके इस लैंप का कनेक्शन कर दिया है। तो इधर से चार वायर अंदर के तरफ गए हैं और चारों में जो है कि आपको जो भी चीज़ें बताना था हमने इधर के साइड का पूरा कंप्लीट बता दिया है। तो ये रिले जब ऑन होता है तो हमारा हीटर चलता है और ये वाला रिले ऑन होता है तो कंप्रेसर और पंखा दोनों एक साथ चलते हैं, क्योंकि कनेक्शन वैसा ही किया गया है। अब जो है मेन मुद्दे की बात करें तो यह रिले कब ऑन होगा, कौन कब ऑन होना चाहिए, ये कौन डिसाइड करता है। तो इधर से इधर के साइड के जो भी चीज़ें लगाई गई हैं ये सिर्फ यही डिसाइड करने के लिए लगाई गई हैं कि आर एल टू को ऑन करना है कि आर एल वन को ऑन करना है। समझ सकते हैं आप लोग बात को। आर एल वन यदि ऑन करना है तो इसका मतलब कंप्रेसर को चलाना है, मतलब फ्रिज में ठंडक करवाना है, या फिर आर एल टू को ऑन करके बर्फ़ को पिघलाना है। हीटर का मतलब ये नहीं है कि वह गर्म करने के लिए लगाया गया है। फ्रिज के अंदर गर्मी के लिए हीटर नहीं लगाया गया होता है। हीटर का काम सिर्फ एक ही होता है कि यदि बर्फ़ बन जाता है फ्रिज के अंदर तो उसको चला करके बर्फ़ को पिघला दिया जाए, बस इतना ही सा काम के लिए ये होता है। लेकिन यदि किसी कारणवश यह लगातार चालू रह जाता है तो वह फ्रिज के अंदर गर्मी भी पैदा कर देगा और बहुत ज़्यादा गर्म होगा तो अंदर के जो पार्ट्स पुर्जे हैं उनको जला भी देता है। तो यहाँ पर दूसरे साइड पर देखिए क्या-क्या चीज़ें लगाई गई हैं। नीचे के तरफ एक वायर है जिसे बी आर एन हमने लिखा है, मतलब ब्राउन वायर है, और ये ब्राउन वायर ऊपर से गया हुआ है एक सेंसर के पास। सेंसर जो है कि दो सेंसर इस फ्रिज के अंदर, डबल डोर के फ्रिज के अंदर लगे होते हैं। तो एक सेंसर यहाँ पर है, दूसरा सेंसर यहाँ पर है, एक रोटरी स्विच लगा होता है। चलिए थोड़ा-थोड़ा इनके बारे में जान लेते हैं। सेंसर का काम है तापमान को सेंस करना, रोटरी स्विच का काम है तापमान कितना होना चाहिए, कम होना चाहिए कि ज़्यादा होना चाहिए। इस पे नंबरिंग की गई होती है, एक पर रखिएगा तो कम होगा, कम कूलिंग होगा, दो पर रखेंगे थोड़ा सा ज़्यादा कूलिंग होगा, तीन पर रखेंगे थोड़ा सा और ज़्यादा कूलिंग होगा। उसी तरीके रोटरी स्विच को घुमा करके आप हाईएस्ट कूलिंग या लो कूलिंग कर सकते हैं। और बाकी आपके जो ये सेंसर है, एक सेंसर जो है कि एयर के पास रहता है और एक सेंसर जो है कि हमारे एवापोरेटर के पाइप के पास रहता है, जिस पर से पाइप पर यदि बर्फ़ जमता है तो ये वाला सेंसर बताता है। और जब एवापोरेटर के पास रहता है, जहाँ हवा निकलता है, डक्ट का हवा जो निकलता है, उस हवा को यह सेंस करता है कि बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं ना हो गया या डक्ट के अंदर बर्फ़ तो नहीं ना जम गया। लगभग लगभग दोनों सेंसर एक समान ही होते हैं। ये इस वाले सेंसर को यहाँ लगा दीजिए, चाहे ये वाला सेंसर को वहाँ लगा दीजिए। अभी तक तो मैंने प्रैक्टिकल किया है, कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। यदि आपका कोई दिक्कत होगा तो आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा।
अभी तक हमने जो प्रैक्टिकली किया है ऐसा कोई समस्या नहीं आया है। हमने इसको यहाँ पर चेंज कर दिया या इसको वहाँ पर चेंज कर दिया या दोनों का हमने वैल्यू नापा, दोनों लगभग लगभग बराबर है। इनको कैसे चेक किया जाता है ये भी हम वीडियो अलग से बनाने वाले हैं, आप हमारे साथ चैनल के साथ बने रहिएगा। तो आप देखिए यहाँ से ब्राउन कलर का एक वायर गया है, तो एक वायर इसका इस सेंसर में है, वही ब्राउन वायर इस सेंसर में भी जुड़ा गया है और वही ब्राउन वायर रोटरी के एक वायर में जुड़ा हुआ है, वही ब्राउन वायर हमारे एलईडी से भी जुड़ा हुआ है। एक एलईडी मतलब एक छोटे-छोटे दो तीन एलईडियाँ होती हैं जहाँ पर टोकरी होता है, बास्केट मतलब जो क्रिस्पर क्या बोलते हैं, सब्जी वाला, सब्जी वाला जहाँ पर रहता है उसी जगह पर यह एलईडी लगा रहता है। अपना एलईडी जलता है तो वहाँ पर उजाला होता है। तो ये जले ना जले इससे कोई विशेष फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन हमारे सेंसर या रोटरी स्विच खराब हो जाते हैं तो बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। तो सेंसर का एक वायर आपने देखा कि ब्राउन कलर के वायर से हमने जोड़ा हुआ है और उसके बाद यहाँ सेकंड नंबर पर है येलो। येलो मतलब पीला, पीला तार एक गया हुआ है इस सेंसर के लिए, जो कि ये वाला सेंसर हमारा कहाँ पर रहता है तो पाइप के साथ कनेक्ट रहता है। एवापोरेटर जो पाइप होता है, कॉयल होता है, उसके आखिरी पाइप के साथ ये कनेक्ट रहता है, सीधे सीधे पाइप से सटा कर लगाया गया होता है। उसके बाद एक ऑरेंज कलर का वायर गया है, वह भी सेंसर के लिए ही गया है, क्योंकि सेंसर का एक एक वायर तो अब तो ब्राउन में आ गया, मतलब कॉमन हो गए, बाकी एक एक वायर है तो एक इस सेंसर के साथ गया हुआ है। और ये सेंसर डक्ट में लगा रहता है। डक्ट मतलब जहां पर एयर निकलते रहते हैं, हवा आती जाती रहती है, उसी हवा के रास्ते में ही इसको लगाया गया होता है ऊपर के कंपार्टमेंट में, तो वहां से एयर की कूलिंग को यह सेंस करता है और इधर के तरफ बताता है। उसके बाद ये रोटरी स्विच भी कहाँ लगा रहता है, ऊपर के तरफ ही आपको कहीं ना कहीं देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर पंखा वगैरह होता है, ये वाला पंखा होता है, उसी के अगल बगल ये रोटरी स्विच आपको देखने को मिल जाएगा। इसी रोटरी स्विच के द्वारा आप जो कूलिंग होता है कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं। और उसके बाद जो है कि रोटरी का एक वायर ये स्काई ब्लू हो गया। उसके बाद जो है एलईडी का जो एक वायर है, सिंगल वायर जो है आकर के इसमें लगेगा, ये जो दो पिन वाला कनेक्टर है उसमें आकर के लगेगा। और इस तरह से आपका पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो जाता है। और कनेक्शन कंप्लीट करने के लिए लास्ट वाला वायर आप देखिए ई मतलब अर्थ है, और वो जा कर के सीधे बॉडी से कनेक्ट हो गया, मतलब मेन लीड से तीन वायर आया है। और इधर से आने के बाद रेड ब्लैक को ऊपर जैक के द्वारा कनेक्ट करा के आगे के सभी वायरिंगों को इसमें किया गया है। एक बात और आपको समझना है कि ये सभी मिल करके सिर्फ इतना ही डिसाइड कर पाते हैं, ये सेंसर, ये वाला सेंसर, रोटरी स्विच, ये तीनों मिल करके सिर्फ इतना ही डिसाइड करते हैं आर एल वन को ऑन रखना है कि आर एल टू को ऑन रखना है। बात समझिएगा, ये तीनों मिलकर के बस इतना ही सा डिसाइड कर पाता है कि इसको ऑन करना है कि इसको ऑन करना है। मतलब आर एल वन को ऑन करेंगे तो कंप्रेसर और फ्रीजर फैन चलेगा, और कंप्रेसर और फ्रीजर फैन बंद करना चाहता है ये सिस्टम तो आर एल टू को ऑन करेगा, मतलब हमारा हीटर चलेगा। तो हीटर चल चलने के लिए, ये वाले ऑन होने के लिए मतलब कि इधर बहुत ज़्यादा गर्मी, मत सॉरी बर्फ़ जम जाना चाहिए। यदि बर्फ़ जम जाता है तब जा कर के आर एल टू ऑन होता है, और जैसे बर्फ़ नहीं जमा रहता है तो आर एल वन ऑन रहता है और हमारा जो है कि ये सिस्टम जो है कि चालू रहता है। तो उम्मीद है कि आपको ये सारा कनेक्शन समझ में आया होगा, चोक पीस भी आपको समझ में आई होगी। लेकिन यदि फिर भी आप चाहते हैं तो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको इससे संबंधित वीडियो मिलेगा, इसको कैसे चेक करते हैं, ये वर्क कैसे करता है, सारी चीज़ें हम जो है कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वीडियो बना करके लिंक उनका डाल देंगे, या फिर आप हमारे चैनल पर बने रहेंगे, सब्सक्राइब किए रहेंगे तो हमारे चैनल पर जैसे वीडियो अपलोड होगी आपको पता चल जाएगा। चलिए हम इधर कुछ नाम लिखा गया है जो कि इधर हमने लिखा था, ये वाला वायर के लिए बी आर एन लिखा है मतलब ब्राउन है, वाई ई एल मतलब येलो है, इधर के तरफ ओ आर जी मतलब ऑरेंज है, फिर उसके बाद एस बी एल यू मतलब स्काई ब्लू है, और फिर ओ आर जी मतलब ऑरेंज है। मतलब ये तारों का कलर लिखा गया है, सेम कलर। यदि आपका सैमसंग का डबल डोर का फ्रिज है, क्योंकि हमने ये सैमसंग का फ्रिज का ही पूरा बनाया है, तो यदि आपका सैमसंग का डबल डोर का फ्रिज है तो आप इस चीज़ को आसानी से समझ जाएंगे और सेम कलर भी आपको मिलेगा। दूसरे कंपनी का रहेगा तो हो सकता है कलर दूसरा हो, लेकिन वर्किंग प्रिंसिपल जो है एक ही रहेगा। यहाँ पर स्काई ब्लू है, S B L U, P O R G मतलब ऑरेंज है, फिर जी आर वाई ग्रे है, आर ई डी मतलब रेड है, डी एस मतलब डोर स्विच है। यही सारा चीज़ इधर के तरफ हमने लिखा है। एलईडी का फुल फॉर्म होता है लाइट इमिटिंग डायोड, डीएस का है डोर स्विच, और उसके बाद पीसीबी का है प्रिंटेड सर्किट बोर्ड। इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हमने फुल नेम में लिखा है, वो वो चीज़ आप देख करके उधर समझ सकते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये सारी वीडियो समझ में आई होगी। यदि आपका कोई फिर भी सवाल रह गया है तो हम चाहेंगे कि आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पूछिएगा, हम आपको रिप्लाई ज़रूर देंगे। यदि आपका कोई छोटा मोटा सुझाव होगा या बहुत बड़ा सुझाव होगा तो भी आप हमारे वीडियो में कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।